हेलो दोस्तों, तो आज मैं लेकर के आया हूँ Speculate Verb. Speculate, जैसे कि आप लोगों ने शेयर मार्केट में या स्टॉक मार्केट में अवश्य सुना होगा कि कोई स्पेकुलेटिंग कर रहा है, यानी कोई सट्टेबाजी कर रहा है। तो आज मैं लेकर के आया हूँ Speculate Verb, जिससे बना है स्पेकुलेटर, speculation और बहुत सारे वर्ड मीनिंग। तो इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि Speculate Verb का हिंदी मीनिंग क्या होता है और हम लोग सीखेंगे कि Speculate Verb का पांचों फॉर्म क्या होता है और हम लोग सीखेंगे कि Speculate Verb से सात प्लस कौन कौन सा वर्ड मीनिंग बना है और हम लोग सीखेंगे कि Speculate Verb का और इनके पांचों फॉर्मों का और इनसे मिल करके बनने वाले सात वर्ड मीनिंग्स को किस तरीके से सेंटेंस में यूज किया जाता है और साथ ही साथ हम लोग सीखेंगे कि किस वर्ड का किस तरीके से उच्चारण किया जाता है। तो चलिए केवल एक वीडियो में ये सब हम लोग सीखते हैं और शुरू करते हैं आज की क्लास का। और आज का आपका वर्ब है Speculate. Speculate, ये Speculate Verb है और वर्ब का मेन फॉर्म है, इसीलिए मैं इसके आगे टू लिखा हूँ। जो वर्ब का मेन फॉर्म होता है उसके आगे टू लिखा जाता है। तो Speculate Verb का हिंदी मीनिंग होता है सट्टा लगाना या सट्टेबाजी करना या अंदाजा लगाना या कल्पना करना या लाभ की आशा से व्यापार करना या सोचना या अनुमान करना या विचारना, यानी इन सभी अर्थों में Speculate Verb का यूज किया जाता है। जैसे कोई शेयर मार्केट में या स्टॉक मार्केट में कोई व्यक्ति सट्टेबाजी करता है या फिर अनुमान करता है कि शेयर मार्केट नीचे आ रहा है कि अप जा रहा है, तो इसी तरीके से सट्टेबाजी करने को या इसी तरीके से लाभ की आशा से व्यापार करने को इंग्लिश में बोला जाता है Speculate. Speculate. अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और हम लोग सीखते हैं कि Speculate Verb का पांचों फॉर्म क्या होता है। तो Speculate Verb का we one होता है Speculate, we to होता है स्पेकुलेटेड, we three होता है स्पेकुलेटेड, we four होता है स्पेकुलेटिंग और वी फाइव होता है speculates. Speculate, speculated, speculated, speculating, speculates. तो ये होता है Speculate Verb का Verb five यानी पांचों फॉर्म। तो अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और हम लोग सीखेंगे कि Speculate verb से कौन कौन सा वर्ड मीनिंग बना है और उसके बाद हम लोग सीखेंगे कि इस वर्ब का और इनके पांचों फॉर्मों का और इनसे जो मिल करके सात वर्ड मीनिंग बना है उनका किस तरीके से सेंटेंस में यूज किया जाता है। Speculate verb से मिल करके बनने वाला पहला वर्ड मीनिंग है speculator. Speculator, speculator singular noun है, यानी इसका प्रयोग आप एक व्यक्ति के लिए करेंगे और इसका प्लूरल फॉर्म होता है स्पेकुलेटर्स, यानी पीएन जिसे मैं लिखा हूं ये प्लूरल फॉर्म होता है। तो स्पेकुलेटर और स्पेकुलेटर्स इन दोनों वर्डों का हिंदी मीनिंग होता है सट्टेबाज या कल्पना या विचार करने वाला, यानी ऐसा व्यक्ति जो सट्टेबाजी करे या कल्पना करे या विचार करे कि शेयर मार्केट में या स्टॉक मार्केट में मार्केट नीचे आ रहा है कि मार्केट ऊपर जा रहा है, तो उसको आप इंग्लिश में बोलेंगे स्पेकुलेटर। स्पेकुलेटर यानी सट्टेबाज या कल्पना या विचार करने वाला। सट्टेबाजों की संख्या एक हो तो आप स्पेकुलेटर बोलेंगे और सट्टेबाजों की संख्या एक से अधिक हो तो आप स्पेकुलेटर्स बोलेंगे या फिर लिखेंगे। अगला वर्ड मीनिंग है speculation. speculation जानकारी के लिए मैं बतला दूं कि ऐसा वर्ड जिसके लास्ट में लगा हो टी आई ओ एन, जिसे सन पढ़ा जाता है, तो ये नाउन का काम करता है। तो speculation word है, ये नाउन है और ये सिंगुलर नाउन है। इसका प्लूरल फॉर्म होता है स्पेकुलेशंस। स्पेकुलेशन और स्पेकुलेशंस इन दोनों वर्डों का हिंदी मीनिंग होता है सट्टा या सट्टेबाजी या विचार या परिकल्पना। यानी जो व्यक्ति शेयर मार्केट में सट्टा लगाता है या सट्टेबाजी करता है या जो कल्पना करता है, उसी कल्पना को या सट्टेबाजी को इंग्लिश में बोला जाता है speculation. speculation एक सट्टा हो या सट्टेबाजी हो या विचार हो या परिकल्पना हो तो आप स्पेकुलेशन बोलेंगे, और एक से अधिक हो तो आप स्पेकुलेशंस बोलेंगे या फिर लिखेंगे। मैं यहाँ पे डॉट डॉट लिखा हूँ, इसका मतलब हुआ कि जो वर्ड मीनिंग इस वर्ड का होता है वही वर्ड मीनिंग इस वाले वर्ड का होता है। अगला वर्ड मीनिंग है जो कि Speculate verb से बना है, स्पेकुलेटिव।
स्पेकुलेटिव, ऐसा वर्ड जिसके लास्ट में लगा हो टी आई वी ई तो वह अधिकतर एडजेक्टिव के काम करते हैं। तो स्पेकुलेटिव जो है ये एडजेक्टिव है और इसका हिंदी मीनिंग होता है काल्पनिक या विचारवान या बहुत लाभ की आशा से किया हुआ व्यापार संबंधी। यानी इन तीनों अर्थों में स्पेकुलेटिव वर्ड का यूज एडजेक्टिव के रूप में किया जाता है। अगला वर्ड मीनिंग है जो कि Speculate Verb से मिलकर के बना है, स्पेकुलेटिवली। स्पेकुलेटिवली जानकारी के लिए मैं बतला दूं कि ऐसा वर्ड जिसके लास्ट में लगा हो टिवली यानी T I V E L Y तो वह एडवर्ब के काम करते हैं। स्पेकुलेटिवली एडवर्ब है जिसका हिंदी मीनिंग होता है अनुमान के आधार पर यानी अनुमानित रूप से। अगला वर्ड मीनिंग है जो कि Speculate Verb से बना है, स्पेकुलेटिवनेस। स्पेकुलेटिवनेस, स्पेकुलेटिवनेस ये नाउन है, ऐसा वर्ड जिसके लास्ट में एन ई डबल एस लगा हो तो वह अब्स्ट्रैक्ट नाउन के काम करता है। तो स्पेकुलेटिवनेस यह अब्स्ट्रैक्ट नाउन है और इसका हिंदी मीनिंग होता है अनुमानितता या आर्थिक अव्यवहारिकता। तो अनुमानितता या आर्थिक व्यवहारिकता ये स्पेकुलेटिवनेस का हिंदी मीनिंग होता है। तो अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और हम लोग सीखते हैं कि इन सभी वर्डों का और Speculate Verb का और उनके पांचों फॉर्मों का किस तरीके से सेंटेंस में यूज किया जाता है और आप लोग किस तरीके से सेंटेंस में यूज करेंगे। अगला सेंटेंस है, अगर आप लोगों को इंपरेटिव सेंटेंस में we one के रूप में Speculate Verb का यूज करना हो तो चलिए सीखते हैं कि किस तरीके से आप Speculate Verb का यूज करेंगे। अगर आप लोगों को इंपरेटिव सेंटेंस नहीं आता है तो आप मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में जा करके इंपरेटिव सेंटेंस वाले वीडियो को देख सकते हैं। तो अगर आप लोगों को किसी से कहना हो सावधानी से विचार करें तो आप इंग्लिश में बोलेंगे speculate carefully. Speculate carefully. Speculate यानी विचार करें या अनुमानित करें या सट्टेबाजी करें, यानी इस वाले वर्ड का आप जो पहले बतलाए उन सारे अर्थों में इसका हिंदी मीनिंग निकाल सकते हैं। तो इस सेंटेंस का हिंदी मीनिंग हुआ Speculate यानी विचार करें, केयरफुली यानी सावधानी से, तो इसका हिंदी मीनिंग हुआ सावधानी से विचार करें। अगला सेंटेंस है, अगर आपको किसी से कहना हो सबूत के बिना अनुमान न करें तो आप इंग्लिश में बोलेंगे Don't speculate without evidence, don't speculate without evidence. Don't speculate यानी अनुमान ना करें, विदाउट एविडेंस यानी बिना सबूत के। तो इस सेंटेंस का हिंदी मीनिंग हुआ बिना सबूत के अनुमान न करें। अगला सेंटेंस है, अगर आप लोगों को किसी से कहना हो समझदारी से अनुमान करें तो आप लोग इंग्लिश में बोलेंगे speculate wisely, speculate wisely. Speculate यानी अनुमान करें, वाइजली यानी समझदारी से। तो इस सेंटेंस का हिंदी मीनिंग हुआ समझदारी से अनुमान करें। अगला सेंटेंस है, अगर आप किसी से कहते हैं अंधेरे में अनुमान न करें तो आप इंग्लिश में बोलेंगे don't speculate blindly, don't speculate blindly. Don't speculate यानी अनुमान ना करें, ब्लाइंडली यानी आंख मूंद करके या अंधेरे में। तो इस सेंटेंस का हिंदी मीनिंग हुआ कि अंधेरे में अनुमान न करें। अगला सेंटेंस है, अगर आप लोगों को किसी से कहना हो तथ्यों पर आधारित अनुमान करें तो आप इंग्लिश में बोलेंगे speculate based on facts, speculate based on facts. Speculate यानी अनुमान करें, बेस्ड यानी आधारित, ऑन यानी पर, फैक्ट्स यानी तथ्यों पर। तो इस सेंटेंस का हिंदी मीनिंग हुआ कि तथ्यों पर आधारित अनुमान करें। अगला सेंटेंस है, अगर आप लोगों को किसी से कहना हो भावनात्मक रूप से अनुमान न करें तो आप लोग इंग्लिश में बोलेंगे don't speculate emotionally, don't speculate emotionally. Don't speculate यानी अनुमान न करें, इमोशनली यानी भावनात्मक रूप से। तो इस सेंटेंस का हिंदी मीनिंग हुआ भावनात्मक रूप से अनुमान न करें। अगला सेंटेंस है, अगर आप लोगों को किसी से कहना हो बुद्धिमत्ता से विचार करें या फिर आपको कहना हो कि बुद्धिमत्ता से अनुमान करें या बुद्धिमत्ता से सट्टेबाजी करें तो आप लोग इंग्लिश में बोलेंगे speculate intelligently, speculate intelligently. Speculate यानी विचार करें या अनुमान करें या सट्टेबाजी करें, यानी जो वर्ड मीनिंग Speculate Verb का मैं पहले बतलाया था उन सारी अर्थों में इसका यूज कर सकते हैं। तो आप बोल सकते हैं कि विचार करें या सट्टेबाजी करें या अनुमान करें इंटेलिजेंटली यानी बुद्धिमत्ता से। तो इस सेंटेंस का हिंदी मीनिंग हुआ बुद्धिमत्ता से विचार करें। अगला सेंटेंस है, अगर आपको किसी से कहना हो Don't speculate without logic, don't speculate without logic. Don't speculate यानी अनुमान न करें, विदाउट लॉजिक यानी तर्क के बिना। तो इस सेंटेंस का हिंदी मीनिंग हुआ तर्क के बिना अनुमान न करें। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और हम लोग सीखेंगे कि प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस में वी वन और वी फाइव के रूप में आप लोग किस तरीके से Speculate verb का यूज करेंगे। तो अगर आप लोगों को किसी से कहना हो वे स्टॉक मार्केट में अनुमान लगाते हैं तो आप लोग इंग्लिश में बोलेंगे they speculate in the stock market, they speculate in the stock market. They speculate यानी वे अनुमान लगाते हैं, इन द स्टॉक मार्केट यानी स्टॉक मार्केट में। तो इस सेंटेंस का हिंदी मीनिंग हुआ वे स्टॉक मार्केट में अनुमान लगाते हैं। अगला सेंटेंस है, अगर आप लोगों को किसी से कहना हो निवेशक बाजार के प्रवृत्तियों पर अनुमान लगाते हैं तो आप लोग इंग्लिश में बोलेंगे investors speculate on market trends, investors speculate on market trends. Investors speculate यानी निवेशकों अनुमान लगाते हैं, ऑन यानी पर, मार्केट ट्रेंड्स यानी बाजार के प्रवृत्तियों पर। तो इस सेंटेंस का हिंदी मीनिंग हुआ निवेशकों या निवेशक मार्केट के यानी बाजार के प्रवृत्तियों पर अनुमान लगाते हैं। तो अगर आप लोगों को इन्वेस्ट वर्ब के बारे में जानकारी नहीं है तो मैं इन्वेस्ट वर्ब के ऊपर वीडियो बनाया हूं। आप लोग इन्वेस्ट वर्ब का किस तरीके से सेंटेंस में यूज किया जाता है आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जा करके उस वीडियो को देख सकते हैं इस वीडियो के बाद, या फिर आप लोग मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में जा करके और वहां से मोस्ट स्पोकन वर्ब सीरीज से इन्वेस्ट वर्ब के बारे में आप सीख सकते हैं। वहां से आप लोगों को इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्ट और इन्वेस्टर्स ऐसे बहुत सारे वर्ड मीनिंग मिलेंगे और साथ में ऐसे ही सेंटेंस मिलेंगे। और अगर आप लोगों को do, does, dean और डन का प्रयोग नहीं आता है तो do verb के वीडियो को देखें। अगर आप लोगों को have, हैज और हैड, हैविंग का प्रयोग नहीं आता है तो आप लोग have verb के वीडियो को देखें। और अगर आप लोगों को Is are am, was were, be, been, being का यूज नहीं आता है तो बी वर्ब के वीडियो को देखें। दुनिया में एकमात्र ऐसा बी वर्ब है जिसका इस धरती पे सबसे ज़्यादा इंग्लिश में यूज किया जाता है। तो बी वर्ब के वीडियो को आप जा कर के इस वीडियो के प्लेलिस्ट से देख सकते हैं, या फिर चैनल के आप मेरे प्लेलिस्ट में जा कर के मोस्ट स्पोकन वर्ब सीरीज से आप इन चारों वीडियो को देख सकते हैं। अगला सेंटेंस है, अगर मुझको आप लोगों से कहना हो मैं भविष्य पर अनुमान लगाता हूँ, यानी मैं भविष्य के बारे में अनुमान लगाता हूँ, तो मैं इंग्लिश में बोलूँगा I speculate about the future. I speculate about the future. I speculate यानी मैं अनुमान लगाता हूँ, अबाउट यानी के बारे में, द फ्यूचर यानी भविष्य के। तो इस सेंटेंस का हिंदी मीनिंग हुआ मैं फ्यूचर के बारे में या भविष्य के बारे में अनुमान लगाता हूँ। तो आप लोग देख सकते हैं कि मैं यहाँ पे Speculate verb का we one का यूज किया हूँ और यहाँ पे भी मैं Speculate verb का we one का यूज किया हूँ और यहाँ पे, यहाँ पर भी मैं Speculate verb का we one का यूज किया हूँ। अब हम लोग सीखेंगे all in one, all in one, all in one यानी अब हम लोग सीखेंगे कि जो भी वर्ड मीनिंग Speculate verb से बने हैं उन वर्डों को आप लोग किस तरीके से सेंटेंस में यूज करेंगे। तो अगर आप लोगों को किसी से कहना हो जंगली अनुमान से बचे, यानी अगर आप लोगों को कहना हो कि जंगली अनुमान से बचे, तो आप लोग इंग्लिश में बोलेंगे avoid wild speculation, avoid wild speculation. Avoid यानी से बचे, वाइल्ड स्पेकुलेशन यानी जंगली अनुमान से, वाइल्ड यानी होता है जंगली। तो इस सेंटेंस का हिंदी मीनिंग हुआ जंगली अनुमान से बचे। अगला सेंटेंस है, अगर आप लोगों को किसी से कहना हो सट्टेबाज ने सट्टा लगाया, तो आप लोग इंग्लिश में बोलेंगे the speculator speculated, the speculator speculated. The speculator यानी सट्टेबाज ने, स्पेकुलेटेड यानी सट्टा लगाया। तो इस सेंटेंस का हिंदी मीनिंग हुआ सट्टेबाज ने सट्टा लगाया। यह जो सेंटेंस है पास्ट इनडिफिनिट का सेंटेंस है। तो आप लोग देख सकते हैं कि इस सेंटेंस में मैं यहाँ पे Speculate verb का we to का यूज किया हूँ और यहाँ पे मैं नाउन के रूप में स्पेकुलेटर वर्ड का यूज किया हूँ जो Speculate verb से बना है। और यहाँ पे मैं नाउन के रूप में speculation का यूज किया हूँ जो Speculate verb से बना है। अगला सेंटेंस है, अगर आप लोगों को किसी से कहना हो उसने स्टॉक मार्केट की ओर अनुमानित नज़र से देखा, तो आप लोग इंग्लिश में बोलेंगे she looked at the stock market speculatively. She looked at the stock market speculatively. She looked यानी उसने देखा, एट द स्टॉक मार्केट यानी स्टॉक मार्केट की ओर, स्पेकुलेटिवली यानी अनुमानित रूप से या अनुमानित नज़र से। तो इस सेंटेंस का हिंदी मीनिंग हुआ उसने अनुमानित नज़र से या अनुमानित रूप से स्टॉक मार्केट की ओर देखा। तो आप देख सकते हैं कि इस सेंटेंस में मैं स्पेकुलेटिव वर्ड का यूज एडवर्ब के रूप में किया हूं। अगला सेंटेंस है, अगर आप लोगों को किसी से कहना हो सिद्धांत की अनुमानितता स्पष्ट है, तो आप लोग इंग्लिश में बोलेंगे the speculativeness of theory is evident. The speculativeness of theory is evidence. Theory यानी सिद्धांत, ऑफ यानी क या की, स्पेकुलेटिवनेस यानी अनुमानितता। तो इसका हिंदी मीनिंग हुआ सिद्धांत की अनुमानितता, इज यानी है, एविडेंट यानी स्पष्ट। तो इस सेंटेंस का हिंदी मीनिंग हुआ सिद्धांत की अनुमानितता स्पष्ट है। अगला सेंटेंस है, अगर आप लोगों को किसी से कहना हो उनका निवेश अनुमानित था, तो आप लोग इंग्लिश में बोलेंगे their investment was speculative. Their investment was speculative. Their investment यानी उनके निवेश, वॉज यानी था, स्पेकुलेटिव यानी अनुमानित। तो इस सेंटेंस का हिंदी मीनिंग हुआ उनका निवेश अनुमानित था। अगला सेंटेंस है, अगर आप लोगों को किसी से कहना हो आपने सतर्कता के साथ अनुमान लगाया है, तो आप लोग इंग्लिश में बोलेंगे you have speculated with caution. You have speculated with caution. You have speculated यानी आपने अनुमान लगाया है, विथ कॉशन यानी सतर्कता के साथ। तो इस सेंटेंस का हिंदी मीनिंग हुआ आपने सतर्कता के साथ अनुमान लगाया है। कॉशन का हिंदी मीनिंग होता है सतर्कता।
तो अगर आप लोगों को हैव, हैज, हैड का प्रयोग नहीं आता है तो आप लोग हैव वर्ब के वीडियो को इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स से या चैनल के प्लेलिस्ट में जा कर के मोस्ट स्पोकन वर्ब सीरीज से आप लोग हैव वर्ब के वीडियो को देख करके हैव, हैज, हैड का प्रयोग सीख सकते हैं। और अगर आप लोगों को इज, आर, एम और वाज, वर और बीन, बी का प्रयोग नहीं आता है तो बी वर्ब के वीडियो को देख सकते हैं इसके इस वीडियो के प्लेलिस्ट से। या फिर अगर आप लोगों को डू डज का प्रयोग नहीं आता है तो आप लोग डू वर्ब के वीडियो को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से या फिर चैनल के प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। तो ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और साथ में ही अगर आप लोगों को अच्छा लगा तो आप लोग कमेंट करें कि अगला वीडियो मैं किस वर्ब के ऊपर लेकर के आऊं और दो तीन सेंटेंस में आप लोग Speculate verb का यूज करें। तो मिलता हूं मैं अगले वीडियो में अगले वर्ब के साथ। तब तक के लिए आप लोगों को और आप लोगों की पूरे परिवार को मेरी तरफ से हार्दिक शुभकामनाएं। नमस्कार, जय हिंद।